Hello friends, welcome back to my YouTube channel. एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि आपको मालूम है कि royal pass 14 आ चुका है और कुछ लोगों ने अभी से अपनी आरपी को 50 भी कर लिया। अब बहुत से लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि इन लोगों ने किस तरीके से अपनी आरपी को बढ़ाया होगा। तो दोस्तों आगे हम आपको वीडियो में सारा कुछ बताएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट, अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, क्योंकि हम वो शेयर करते हैं जो आपके लिए यूज़फुल हो। तो जैसा कि दोस्तों आपने सुबह से बहुत बार ट्राई किया होगा, जब आप अपग्रेड के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो ये बैक आपको लॉबी में लाके खड़ा कर देता है। तो दोस्तों ये किसी भी तरीके का कोई ग्लिच नहीं है। अभी रिसेंटली आपने कुछ न्यूज़ सुनी थी bgmi बैन से लेकर, हालांकि वो ऑफिशियली बैन नहीं था, बट royal pass purchase करने के लिए bgmi को प्ले स्टोर में होना ज़रूरी है, उसके बाद ही हम royal pass purchase कर सकते हैं। अब बहुत से लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि भाई जिन लोगों की आरपी 50 हो चुकी है उन लोगों ने किस तरीके से आरपी बढ़ाया होगा, तो वो भी हम अभी आपको आगे वीडियो में दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों जिन लोगों ने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लें कुछ नया और सही जानने के लिए। मिशंस की बात करें तो दोस्तों विदाउट royal pass वाले मिशंस हम कंप्लीट कर सकते हैं। अगर ये प्रॉब्लम जल्दी सॉल्व हो जाती है तो हम अपने royal pass को भी upgrade कर सकते हैं। तो आरपी 50 लोगों ने कैसे करी वो आपको मैं यहाँ स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। तो जब आप रैंकिंग वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं कि कुछ लोगों की आरपी अभी से 50 हो चुकी है, मतलब 50 रैंक हो चुकी है। तो इन लोगों ने किस तरीके से अपनी आरपी को बढ़ाया होगा। तो दोस्तों आपको बता दूं कि अगर आपके पास यूसी है और इन गेम आप यूसी से कुछ भी परचेस कर सकते हैं without royal pass. Royal pass के लिए bgmi को प्ले स्टोर पर होना ज़रूरी है, उसके बाद ही हम royal pass upgrade कर सकते हैं। अब इन लोगों के पास यूसी होगी और इन लोगों ने यूसी से आरपी को परचेस करके यहाँ पर अपनी जो आरपी है उसको 50 कर लिया। तो I think दोस्तों आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा कि कैसे लोगों ने अपनी आरपी को 50 किया। अब upgrade की बात करें तो दोस्तों जैसा कि आपने रिसेंटली न्यूज़ सुनी थी bgmi बैन से लेकर, हालांकि वो ऑफिशियली बैन नहीं था बट इससे रिलेटेड इनके ऑफिशियली वेबसाइट्स पर या इंस्टाग्राम चैनल पर बोले तो कोई भी न्यूज़ नहीं है। ऐसा क्यों, ये मुझे खुद भी समझ नहीं आ रहा। तो कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताइएगा bgmi से रिलेटेड आपके मन में क्या चल रहा है, क्या ये वाकई बैन हो जाएगा या हमें ये अनबैन देखने को मिलेगा। वैसे तो मैं यही चाहूँगा कि ये जल्दी से अनबैन हो जाए और जिस तरीके की भी जो भी प्रॉब्लम चल रही है वो जल्दी से सॉर्ट आउट कर दी जाए। हालांकि अभी किसी के पास भी अभी कोई पक्की न्यूज़ नहीं है कि ये जो प्रॉब्लम है कब तक सॉर्ट आउट कर दी जाएगी। तो अगर इससे रिलेटेड हमें कुछ मिलता है तो हम आपके लिए ज़रूर वीडियो लेकर आएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। कुछ नया और सही जानने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you so much for watching.